आप मेंसे कितने लोग हैं जो अभी पढ़ाई कर रहे हैं, मतलब कि स्टूडेंट्स हैं, या तो स्कूल में, या कॉलेज में, या जॉब कर रहे हैं, पूरा सुन लो या जॉब कर रहे हैं, और आगे जाकर के अपना खुद का बिजनस करना चाहते हैं और सिर्फ चाहते नहीं हैं, उनका बर्णिंग डिजायर है, कि मुझे हर हालत में अपना बिजनस करना है, एक ना एक बार ट्राइ जरूर करना हैं, कितने लोग हैं? बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं एक सच बात बताओं आप लोगों को सुनने में थोड़ी सी कड़ी लगेगी लेकिन सच है क्योंकि जब तक हम चीजों को समझेंगे नहीं तब तक हम प्रॉब्लम्स के solutions नहीं निकाल पाएंगे तो सच बात ये है based upon thousands of surveys and researches worldwide ऐसी बहुत सारी studies हुई है जहां से डेटा निकल करके आया है और उस डेटा के बेस्पे में आपको यह बात बोलने वाला हूं कि अभी जितने भी लोगों ने हाथ उपर किया था बहुत लोगों ने किया था मोटें 80% एपर दुबारा करेंगे बर्णिंग डिजायर है क business करना है कड़ आप में से जितने भी लोगों ने अभी अपना हाथ उपर किया है 90% से ज्यादा लोग कढ़ाएंटीड ए सूचो किसी को लग रहा है एक को भी लग रहा है कि मैं फेलना उगा अगा एक लगता हुपर कियो करता है रहा रसका लगई टरह एक पिर भी करो slit तो सब को लग रहा है कि हम सक्सेस्पुल होंगे हम तैयर पाएंगे लेकिन ढूप जाएंगे क्यों वजे क्या है और बताओं किस तरह से तेल होंगे आप में से जिन्हों ने भी हाथ उपर किया था आदे से ज्यादा लोग ऐसे होंगे और ऐसी बहुत सारी रिसेर्च इस हो चुकी है जिसके बेस पर मैं यह बात कर रहा हूं कोई थिरॉटिकल बात नहीं है प्राक्टिकल है आदे से ज्यादा लोग ऐसे होंगे जो मरते दम तक बिजनस करने का कभी ट्राई ही नहीं करेगे मतलब कि वो फेल हो जाएगे इसलिए नहीं कि उन्होंने किया और फेल हो गए इसलिए कि उन्होंने कभी ट्राई ही नहीं किया वो डिजायर उनके अंदर ही चला गया बाकी के जो 50% लोग बचे उसमें से भी 80% से ज्यादा लोग फेल हो जाएंगे क्योंकि अब इसको ध्यान से समय ना क्योंकि वो बिना सीखे के बिजनस क्या है बिना समझे के बिजनस क्या है बिना लर्णिंग पर फोकस किये अर्णिंग को ध्यान में रख करके बड़ा से बड़ा स्टेप उठाएंगे और बुरी तरीके से पेलेंगे वालाव सीधी उस घहरे पानी में जा करके छलांग लगाएंगे और अपने आस पास में अगर आप देखोगे तो आपको ऐसे लाखो लोग नजर आ जाएंगे जो यही गलती बार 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 कर रहे हैं आपको प्रैक्टिकली बजाता हूं किस सरी के से मुझे पता नहीं कितने लोग ऐसे मिल चुके हैं जो जब भी कभी मैं कहीं किसी फंक्शन में जाता हूं या यह Q&A सेशन होते हैं अलग अलग जगे पर लोग मिलते हैं तो लोग जातर अपनी कहानी सुनाते हैं कि बाई देखो मेरा ये ड्रीम था ये बिजनस करने का और म मैं बुरी तरह से फेल हो गया अब मैं क्या करूं बता हूं हेंड में मों पूछते हैं अब मैं क्या करूं बताओ अबनिग प्मुझे ये बथा ऑन को यह की आपने बिजनस करना कहां से सीखा कि यो मैंने समिंग एक्जामपल आपको दिया था उसने जा करके चलंग लगा दिया और वो डूब गया तो उसे बंदा क्या पुछेगा कि बहगा सुमिंग करनी आती थी यह नहीं नहीं आती थी तो क्यो कूदा तो मैं लोगों से पूछता हूं मैंने का बिजनस करना कहां से सीखा कई छोटे लेवल पर प्रैक्टिस करी बिजनस करने की सीधा जा करके 10 लाग रुपे लगा दिया 20 लाग लगा दिया क्योंकि आइडिया अच्छा है क्या मतलब है कहीं से समझा किसी ने आपको गाइड किय कुछ बंदा जो सक्सेस्फुल उग हो या अपनी दादी और कि शाथ में आपकर यह इसके साथ डिसकस किया वाई किसे सीखा ये तो बता दे कहां से सीखा कैसे सीखा किसी के पास कोई जवाब में और डूट अश्रे को इह वे बिल्कुल इसा है जैसे कि आपको चेस खेलना आता नहीं है, imagine करो, आपको chess नहीं खेलना आता, आपको यह नहीं बता, कि जो हाती है, वो सीधी चाल चलता है, जो उट है, वो टेड़ी चाल चलता है, आप हाती को टेड़ा चला रहे हो, उट को सीधा चला रहे हो, और जहां करके chess competition में बैठ गए, एक ऐसे खिलारी के सामने एक ऐसे competitor के सामने, जो सालों से chess खेल रहे हैं, business में, business की बात कर रहा हूँ, chess से relate करो, business और chess में जादा फर्क नहीं है, एक ऐसे competitor के सामने बैठ गए, एक ऐसे खिलारी के सामने, जो expert है chess के अंदर, आपने घर में भी chess नहीं खेला, आपको पता ही नहीं chess है क्या, बस आपक इने फ्रिडिग प्लान ही नहीं है, उस है ही नहीं, कैसे बिंग जाएगा, कहां से आएंगे, स्मस हूआ में से आएंगे, एक लाग फ्रोड़क्स बिंग जाएंगे, एक लाग फोड़ तू, एक बता कैसे बिंगेगा, वदा, एक बढ़ा बदार सा एक souvent हुआ था जो फिस थरी अगुआ है लोलता रहा पत्रों को तूने का भुलता रहा भुलता रहा दो जिस घुका करना है तो नहिए पुलेड अगउन दो तो सारा टूस उसमें खतम कर दोंड अगांनि मैने गूकषे मैन उस्पारम दो को मैं इसको ला में तो तो वहां मैंने बीजनश टेटीस पडिये Actually क्योंख सब्सक्राइब होगी सुना मुझे months कि क्या है बिजनस को डेफिनिशन तक याद नहीं है तो मैं भाई रट्टा लगाने की बात नहीं कर रहा हूं और यह दोनों चीजे एक दूसरे से अप्वाजेट हैं तोनों चीजों का आपस में दूर-दूर तक कोई कनेक्शन नहीं है जब भी मैं अपने किसी सेशन में बो कर रहा हूँ कि मैं हमेशा कहता हो ना कि अर्णिंग हमेशा future में है learning हमेशा present moment पे है learning फोकस करना है earning नहीं अब यह learning क्या है इसमें तीन सिंपल से steps सबसे पहला step है observation simple observation clear है कि अगर आपको कुछ भी सीखना है तो पहले आपको observe करना होगा उन लोगों को जो उस काम को कर रहे हैं जो आप करना चाहते हो simple जब तक आप observe ही नहीं करोगे for example आप लोग यहां पर पैठे होए हैं और मुझे सुन रहे हैं ऐसा मुझे लग रहा है ऐसा मुझे लग रहा है क्योंकि मुझे नहीं पता आप मैंसे कितने लोग अपने माइंड में कुछ और सोच रहे हैं मैंड में कुछ और ही बोल रहे हैं मतलब कि अगर आप मुझसे कुछ चुछ पी सीखना चाहते हो तो तचो आपको क्या करना होगा आपको मुझे internships करना होगा मुझे सुनना होगा से हैं लिसन करना होगा है और हमारी आदत क्या है इस से बिल्कोल अलग है कि ये सामने से कोई कुछ बोल रहोता है और अपने माइंड में कुछ ही कुछ सोच रहे होते हैं मला हमारी observation powers इतनी strong नहीं है अगर इस listen word को आप ध्यान से देखोगे तो ये निकला है silent word से S-I-L उसको उल्टा कर दो बन गया L-I-S जो एंड में आ रहा है E-N-T उसको आप गुमा दो उसको कर दो T-E-N क्या बन गया listen तो अब तब तक नहीं सुन सकते जब तक कि आपका mind पूरी तरीके से silent नहीं हो सुछ सिंपल करने के लिए क्या करना होगा किसी भी चीज को अगर करना सीखना है तो क्रिकेट खेलना सीखना है तो क्या करना होगा या एक्स्ट्राइणरी क्रिकेट खेलना है तो एक्स्ट्राइणरी क्रिकेटर्स को अब्सर्व करना होगा बिजनस करना है तो बिजनस जो लोग कर रहे हैं जो लोग successful हैं जो लोग fail हो रहे हैं तो दोनों को observe करना होगा दोनों से सीखना होगा और फिर बिजनस को करना होगा simple तो पहला step क्या है observation उसके बाद में next step क्या है understanding कि जो observe किया उसको समझना भी पड़ेगा भाई कि क्या observe किया कि अगर business करना है तो दोनों तरह के लोगों को observe किया जो successful है और जो failures है पारीकी से observe किया किस चीज को observe किया उनके actions को observe किया कि वो क्या करते हैं जो successful लोग है किस तरीके से काम करते हैं किस तरह से बोलते हैं और उनके thoughts को observe कि वो किस तरह से सोचते हैं उनका इस दुनिया को देखने का नजरिया किस तरह से अलग है उन आपको और दो कहोता हैै और रहों से जो फेल हो रहे हैं जोक्ष्क को पहला है आपको किया है, और योग क्या करना का लेवल आता है आपको समझना है कि इसमें से जो भी यह सही कर रहे हैं उसमें से क्या है जो आज आप अपनी सिचुएशन में अपलाई कर सकते हो जरुए निया हो सब कुछ जो आज कर रहे हैं वो सब आप आज अपनी सिच्वेशन में अप्लाई कर पाओ जैसे आपको यह बात समाज आई अब आता है तीसरा स्थे आपको उसको अपनी लाइफ में अप्लाई करना है छोटे से छोटे लेबल मतलब कि उसकी प्रैक्टिस कर करें तो क्या होगा कोई फाइदा नहीं है सुनते रहे सुनते रहे सुनते रहे कोई अंत नहीं है सुनते रहो मतलब कि अगर मेरे सेशन आप देख रहे हो इसमें हजार बाते में करने वाला हूं इसमें से अगर आपने दो बाते भी प्रैक्टिस कर ली बहुत है कुछ बद आपने प्रैक्टिस किया और जैसे ही आप प्रैक्टिस करते हो तो आपको दो तरह के experiences होते हैं या तो अच्छे experiences या बुरे experiences और इन दोनों experiences से जब आप कुछ सीखते हो उसको बोलते हैं learning यह है यह है